Everyone my name is Nidhi Bhatnagar and welcome you all in this channel. तो आज के वीडियो में हम क्या सीखेंगे, देखिए आज हम करने वाले हैं class 3 का Computer का chapter number 1, नो योर Computer। तो चलिए विदाउट डिले हम अपने वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें एक इंट्रोडक्शन दे रखा है, ठीक है, इंट्रोडक्शन दे रखा है। All machines generally follow these 3 steps. तो वही जितनी भी मशीनें होती हैं वो ये 3 स्टेप्स को फॉलो करती हैं, यानी कि उनमें इनपुट किया जाता है कुछ ना कुछ, फिर प्रोसेसिंग होती है एंड देन फिर हमें आउटपुट मिल जाता है, ठीक है। तो चलो समझते हैं इस चीज़ को। एन अनशार्पेंड पेंसिल, ये इनपुट है। इसके बाद हमें दिया है शार्पनिंग ऑफ अ पेंसिल, यानी कि अब क्या है, ये प्रोसेसिंग चल रही है और हमें आउटपुट क्या मिला, हमें मिली शार्प पेंसिल। इसे आप ऐसे भी समझ सकते हो जैसे कि मिक्सी होती है, ठीक है, आपके घर में मिक्सी होगी। अब मिक्सी में मान लीजिए कि आपको मैंगो शेक बनाना है, ठीक है, तो अब इनपुट क्या डालेंगे हम, उसमें मैंगो डालेंगे, उसके अंदर दूध डालेंगे, उसके अंदर चीनी डालेंगे, ठीक है। अब हमने इनपुट डाल दिया, अब हम प्रोसेसिंग क्या करेंगे, हम प्रोसेसिंग मतलब मिक्सी को चलाएँगे, ठीक है, तो प्रोसेसिंग हो रही है और फाइनली हमें आउटपुट क्या मिलेगा, हमारा मिल्क शेक मिल जाएगा, ठीक है, मैंगो शेक मिल जाएगा। इसे आप वॉशिंग मशीन से भी समझ सकते हो। अब मान लीजिए कि आपको कपड़े धोने हैं, तो इनपुट क्या डाला हमने, उसमें गंदे कपड़े डाले, सर्फ डाला। प्रोसेसिंग क्या होगी, आपने मशीन चलाई, आप कपड़े धुल रहे हैं तो प्रोसेसिंग हो रही है और फिर फाइनली आपको जो धुले हुए कपड़े मिले वो आपका आउटपुट होता है। क्लियर है? ऐसे ही Computer में भी होता है। Computer में मान लीजिए कि आपको कुछ नंबर्स प्लस या माइनस करके देखने हैं, कोई कैलकुलेशन करके देखनी है, ठीक है, तो आप नंबर जो डाल रहे हो वो आप इनपुट दे रहे हो, ठीक है। उसके बाद आपका क्या होगा, प्रोसेसिंग होगी Computer के अंदर, और जब आंसर आएगा, रिजल्ट आएगा, वो आपका क्या होगा, आउटपुट होगा, ठीक है। A computer is a machine. Computer क्या होता है भाई, एक मशीन होती है। It also follow these 3 steps. और ये जो मशीन है ये 3 स्टेप्स को फॉलो करती है, input, processing and output. For example if you want to add 2 numbers, अगर आप 2 नंबर्स को ऐड करना चाहते हो, से मान लो 2 एंड 5 ही है, on the computer you should follow these 3 steps. आपको ये तीनों स्टेप्स को फिर फॉलो करना पड़ता है। अब हमें क्या दे रखा है भाई, यहाँ पे कीबोर्ड दिखा रखा है, ठीक है, आपको सीपीयू दिखा रखा है, इसमें प्रोसेस होता है और मॉनिटर पे रिजल्ट आता है। कीबोर्ड से आप कमांड्स वगैरह देते हो, आप टाइप वगैरह करते हो, इसे इनपुट देना कहा जाता है। सीपीयू के अंदर आपकी प्रोसेसिंग होती है और मॉनिटर पे उसका रिजल्ट आ जाता है। ये जो नंबर्स आपको दे रहे हैं ना, ये आपने कीबोर्ड में टाइप किए थे 2 प्लस 5। अब 2 प्लस 5 का यहाँ पे प्रोसेसिंग चल रहा है सीपीयू में और रिजल्ट क्या आता है, 7 नंबर, ठीक है। तो ये हमें कहाँ दिखाई देगा, हमें मॉनिटर पे दिखाई देगा। Thus a computer accepts the data. इस तरीके से हम कह सकते हैं कि Computer जो है डाटा को एक्सेप्ट करता है। टू प्लस फाइव, टू प्लस फाइव की प्रोसेसिंग होती है, प्रोसेस चल रहा है, and it 2 plus 5 and then फिर गिव्स अ मीनिंगफुल आउटपुट। एक मीनिंगफुल आउटपुट हमें 7 यानी कि जो सही आंसर है वो हमें मिल जाता है। The process of input, processing and output of a data is called IPO. इस पूरे प्रोसेस को input, output, input, processing and output, line से हो गया ना, देखो आईपीओ, ये देखो ये आ सकता है आपके एग्जाम में, ठीक है, इसे अच्छे से पढ़ लेना। आईपीओ क्या होता है, आई से इनपुट, पी से प्रोसेस और ओ से आउटपुट, ठीक है, तो इसे आईपीओ साइकिल कहते हैं। Computer system, a computer system is a machine that is use to generate information from data. Computer system क्या है भाई, एक तरीके की मशीन है जो कि यूज़ की जाती है किसी भी जनरेट करने के लिए किसी भी इंफॉर्मेशन या फिर डाटा को। Computer के दो पार्ट्स होते हैं, computer system has two parts, एक तो हार्डवेयर होता है, दूसरा सॉफ्टवेयर होता है। You play games on a computer, तुम क्या करते हो भाई, Computer पे गेम्स खेलते हो। The game is an example of software. Game किसका एग्जाम्पल है भाई, सॉफ्टवेयर का। And devices such as mouse, keyboard, monitor are the examples of hardware. अगर मैं आपको ऐसे समझाऊँ तो देखो, जो सॉफ्टवेयर होता है ना, जो मॉनिटर के अंदर पिक्चर चल रही है, जो आपको दिखाई देती है, वो सॉफ्टवेयर है, ठीक है, you can't touch it. और जो एक तरीके से जिन चीज़ों को आप टच कर सकते हो वो हार्डवेयर है, जैसे माउस है, कीबोर्ड है, मॉनिटर है, इन्हें आप छू सकते हो, इन्हें आप टच कर सकते हो, ये हार्डवेयर में आ जाते हैं, ठीक है। The game is an example of software, क्योंकि गेम उसके अंदर चल रहा है, Computer के अंदर, ठीक है, उसे टच तो नहीं कर सकते, स्क्रीन को टच कर सकते हो, अंदर जो गेम चल रहा है उसे हम टच नहीं कर सकते, वो दिख रहा है हमें, वो सॉफ्टवेयर है, ठीक है। और डिवाइसेस कौन कौन सी हैं जिन्हें हम टच कर पाते हैं भाई, माउस है, कीबोर्ड है, मॉनिटर है, ये हम टच कर सकते हैं, तो ये हार्डवेयर हो गए। Computer हार्डवेयर की अगर हम बात करें, it refers to the parts of computer system. ये किस चीज़ को रेफर करते हैं भाई, Computer सिस्टम के जो भी पार्ट्स वगैरह हैं उनको। It refers to the parts of a computer system that you touch and feel, ठीक है। हार्डवेयर वही हो गया ना जिन्हें हम टच या फील कर सकते हैं। इनपुट डिवाइसेस के कुछ एग्जाम्पल दे रखे हैं, जैसे कि ये हार्डवेयर ही है, देखो इनपुट डिवाइसेस भी कीबोर्ड है, माउस है, माइक्रोफोन है, इनसे क्या होता है, आप इनपुट देते हो, कीबोर्ड से आप टाइप करके देते हो, है ना, माउस से भी आप इनपुट देते हो, माइक्रोफोन से भी आप बोलते हो, कुछ कमांड देते हो, ठीक है। तो ये सब हो गए हमारे इनपुट डिवाइसेस। प्रोसेसिंग कहाँ होती है, ये याद करने की चीज़ है भाई, सीपीयू में होती है। ये आपको दिखा रखा है सीपीयू बॉक्स। अब आते हैं इनपुट के बाद प्रोसेसिंग डिवाइस, ठीक है। तो इनपुट डिवाइस की कुछ डेफिनेशन है, they are use to give commands, ठीक है। तो इनपुट डिवाइसेस के बारे में आएगा तो हम क्या लिखेंगे भाई, they are use to give commands, for example keyboard, mouse, microphone. और प्रोसेसिंग डिवाइस के बारे में लिखने के लिए आएगा तो हम लिखेंगे the device that is use to process the input data are called processing device, ठीक है, जैसे सीपीयू या फिर सीपीयू बॉक्स भी आप लिख सकते हो, ठीक है। अब आता है आउटपुट डिवाइसेस, तो they are use to show results. तो ये किस लिए यूज़ किए जाते हैं भाई, रिजल्ट शो करने के लिए। जैसे कि रिजल्ट हमें किस किस पे मिलता है, मॉनिटर पे मिलता है। अब हेडफोन्स है, अब हेडफोन्स में कैसे आपके कान में आवाज़ जो आती है वो एक तरीके का आउटपुट ही तो हो गया। अब स्पीकर्स, स्पीकर्स में से भी हमें आवाज़ आती है तो वो भी एक तरीके का आउटपुट ही है। प्रिंटर, प्रिंटर में से तो प्रिंट होके जो भी चीज़ आती है वो आपके हाथ में, वो आपकी दी हुई कमांड का आउटपुट ही होता है। अब बात करते हैं स्टोरेज डिवाइस की। So they are use to save your work. Storage device में क्या होता है भाई, आपका काम जो है वो स्टोर हो जाता है। अब जैसे हार्ड डिस्क है, पेन ड्राइव है, सीडी है, मेमोरी कार्ड है, तो ये सब आपको याद करना होगा कि भाई ये स्टोरेज डिवाइसेस के एग्जाम्पल्स हैं।
अब यहाँ पर आपको ना कुछ क्वेश्चंस दिए, चलो डिस्कस करते हैं। Which one of the following devices help you to give command while playing games, ठीक है। तो which one of the following, इनमें से कौन सी जो है डिवाइसेस जो हैं आपको मदद करती हैं कमांड देने के लिए जब आप खेल रहे होते हो, तो इनपुट डिवाइसेस और आउटपुट डिवाइसेस कमांड देने के लिए तो नहीं होती, रॉन्ग लगा रखा है, ठीक है। तो इसका आंसर होगा हमारा input. Which one of the followings, इनमें से कौन सा, ठीक है। तो इनपुट डिवाइसेस का आंसर है। आप कमांड देते हो किससे दोगे, है ना, या तो आप कीबोर्ड से दे रहे होगे या माउस से दे रहे होगे, तो इसका आंसर है हमारा इनपुट, ठीक है। Which one of the following devices help you watch movies. अब हमें मूवी किस पे दिखाई देती है, हम मॉनिटर वगैरह पे देखते हैं, तो वो होती है आउटपुट, ठीक है। आउटपुट राइट आंसर लगा हुआ है, तो पहले का आंसर इनपुट है, दूसरे का आउटपुट है, याद कर लेना अच्छे से। Computer सॉफ्टवेयर की बात करें, software is a set of program. Software क्या होता है, पूरा डेफिनेशन याद करो। Software is a set of programs या फिर instructions that tells a computer what to do, जो Computer को बोलता है भाई क्या करना है। Computer सॉफ्टवेयर की बात करें तो भाई सिस्टम सॉफ्टवेयर और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, दो चीज़ें आपको बता रखी हैं। सिस्टम सॉफ्टवेयर की बात करते हैं, they control and manage the overall activities of a computer. System software पूरी तरह से कंट्रोल करता है और मैनेज करता है जो भी एक्टिविटीज़ हमारी Computer में होती हैं। और application software they do specific work, इनका पूरा निश्चित होता है भाई इन्हें क्या काम करना है। जैसे कि task paint is use to draw and paint only, तो बस इससे ज़्यादा आप इसमें कुछ नहीं कर सकते, ठीक है। हम ड्रॉ या पेंट ही कर सकते हैं, बस इतना ही स्पेसिफिक हम वर्क इसमें कर सकते हैं। अब क्या है भाई प्रैक्टिस टाइम, तो visit the computer lab and find any one system software other than the operating system. तो ये तो चलो ये करके देखने वाली चीज़ें होगी। की पॉइंट देख लेते हैं। की पॉइंट्स क्या हैं भाई, the process of input processing and output of a data is called IPO. यहाँ से बिल्कुल क्वेश्चन आ सकता है, ध्यान से समझ लेना है। ये जो की पॉइंट्स हैं ना, ये अगर आपका कोई भी टेस्ट या एग्जाम है उसके लिए बड़े इंपॉर्टेंट होते हैं, ये अच्छे से याद करना है इसे। Computer has two major parts, कौन कौन से हो गए भी, hardware and software. Both hardware and software together मतलब मिलकर हेल्प करते हैं Computer को वर्क करने के लिए। A computer hardware refers to all the physical parts of a computer system. Hardware मतलब फिजिकल पार्ट जिन्हें आप देख सकते हो और प्लस टच भी कर सकते हो, ठीक है। सॉफ्टवेयर इज अ प्रोग्राम्स, यानी कि केवल इंस्ट्रक्शंस होती हैं that tells a computer what to do, कि भाई क्या करना है। आगे देखते हैं, एक्सरसाइज देख लेते हैं। Dash is a software, software mouse गलत लगा रखा है, माउस सॉफ्टवेयर कैसे हो सकता है, पेंट होगा इसका आंसर, ठीक है, पेंट होगा हमारा software. The software use to do sums on a computer is, जिस हम यूज़ करते हैं ऐसा कौन सा सॉफ्टवेयर है जिसे हम सम्स वगैरह कर सकते हैं, वो है calculator. System software is like a manager, ठीक है, Computer का मैनेजर होता है सिस्टम सॉफ्टवेयर जो होता है, मैनेज करता है सब चीज़ों को। We can touch and feel the hardware, hardware को हम टच कर सकते हैं, हम फील कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है I P O means. I P O means क्या होता है भाई, input, process and output. Next question आता है giving information, processing done by a computer and showing output.
नहीं आईपीओ साइकिल का मतलब क्या होता है, ठीक है? तो बस यहाँ पर दे रखा है ये गिविंग रॉ डाटा यानी कि इनपुट देना processing done by a computer यानी कि process in getting information as output ठीक है? तो आउटपुट की तरह इन्फॉर्मेशन पाना तो ये भी हो गया हमारा। आ गया और computer has two parts कौन कौन से पार्ट्स होते हैं भाई? Hardware and software software is a set of software क्या होता है भाई? सेट ऑफ़ प्रोग्राम्स होते हैं सॉफ्टवेयर में। And operating system is a part of system software system software का ऑपरेटिंग सिस्टम क्या है भाई? एक पार्ट है। Input devices are use to give input to the computer input devices का यूज़ हम करते हैं इनपुट देने के लिए Computer को। ठीक है? Circle the odd one out अब इनमें से क्या चीज़ है जो अलग है? हमें एक पेंट दिखा रखा है पेन ड्राइव दिखा रखी है और पब्बल प्लेस करके दिखा रखा है और क्या दिखा रखा है भाई? फोटोशॉप दिखा रखी है। तो बस पेन ड्राइव ये जिसे आप टच करते हैं अपने हाथों से, बाकी तो सब अंदर चल रहा है है ना? तो हार्डवेयर है पेन ड्राइव, इसलिए ये अलग है। नेक्स्ट देखते हैं name any two hardware devices तो कोई भी आप दो लिख सकते हो जो आप टच करते हो, जैसे कीबोर्ड, माउस, प्रिंटर, मॉनिटर, कुछ भी लिख सकते हैं हम यहाँ पे। Write an example of software तो विंडो टेन एक सॉफ्टवेयर का नाम है, ठीक है? आप क्या पूछ रहे हैं भाई what are the two types of computer software दो टाइप कौन से होते हैं Computer सॉफ्टवेयर के? देखो यहाँ पर दिखा रखा है ना Computer सॉफ्टवेयर के दो टाइप दिखाती हूँ, रुको मैं आपको ये रहा। सिस्टम सॉफ्टवेयर और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, इन दोनों की डेफिनेशन लिख देना। आगे आते हैं। What is computer hardware ठीक है तो जो भी हार्डवेयर क्या होता है, अभी हार्डवेयर की डेफिनेशन यहाँ दे रखी है, वो देख लेते हैं जिन्हें आप टच कर सकते हैं। ठीक है, रुको मैं दिखाती हूँ हार्डवेयर की definition input devices output storage computer system. ठीक है, अगर यहाँ डेफिनेशन आपकी बुक में नहीं है तो आप बस इतना ही लिख देना कि भाई जिनको आप चीज़ों को टच कर पाते हो ना तो वो हार्डवेयर होती है। जैसे कि एग्जांपल डाल देना, जैसे कि हमारा कीबोर्ड हो गया, माउस हो गया, ठीक है, तो वो हार्डवेयर के एग्जाम्पल्स हो गए आपके। आगे देखते हैं भाई क्या बता रखा है यहाँ पर। ठीक है, बाकी तो फिर अब लॉन्ग क्वेश्चंस वगैरह हैं वो आपकी मैम लिखवा ही देंगी। ठीक है, write the difference between system software और कौन सा है भाई एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। तो देखो ये रहा, वैसे इसका आंसर बता ही देती हूँ। ये देखो यहाँ पर आंसर दे रखा है ना इसका, तो इन दोनों का डिफरेंस बना देना, ये पूरा पूरा डेफिनेशन बना देना लाइन लगा के बीच में। और क्या रह गया है, which device would you prefer to give input to your computer and why. भाई कौन सी डिवाइस यूज़ करेंगे हम हम कर सकते हैं अपना कीबोर्ड या फिर माउस आप लिख सकते हो, है ना। और वाई मतलब क्यों, क्योंकि that is a input device, ठीक है, इनपुट देने के काम आती है। तो that's all in this video. होता है आपका यहाँ चैप्टर फिनिश। वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा, अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। Thank you.